हेलो दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे वासुदेव शरण अग्रवाल का जीवन परिचय, जो बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो स्टार्ट करने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को भी दबा देना ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको हेडिंग डालनी है साहित्यिक परिचय और उसके आगे लिखना है वासुदेव शरण अग्रवाल का जन्म सात अगस्त उन्नीस सौ चार ईस्वी में मेरठ जिले के खेड़ा ग्राम में हुआ था। वासुदेव शरण का जो जन्म हुआ था वो सात अगस्त 1904 ईस्वी में मेरठ जिले के खेड़ा ग्राम में हुआ था। इनके माता-पिता लखनऊ में रहते थे। इनके माता-पिता कहाँ रहते थे? लखनऊ में रहते थे। इन्होंने बनारस हिंदू विश्वविद्यालय से बीए तथा लखनऊ विश्वविद्यालय से एमए की परीक्षा उत्तीर्ण की। इन्होंने बनारस हिंदू विश्वविद्यालय से बीए की परीक्षा उत्तीर्ण की थी और लखनऊ विश्वविद्यालय से एमए की परीक्षा उत्तीर्ण की थी। इनकी रुचि वास्तव में अध्ययन और पुरातत्व में थी। जो इनकी जो रुचि थी वास्तव में अध्ययन और पुरातत्व में थी और लखनऊ विश्वविद्यालय से ही पीएचडी की उपाधि प्राप्त कर ली। इन्होंने लखनऊ विश्वविद्यालय से पीएचडी की उपाधि प्राप्त कर ली थी और बाद में इन्होंने डीलिट भी लखनऊ विश्वविद्यालय के पुरातत्व एवं प्राचीन इतिहास विभाग के वे अध्यक्ष एवं प्राचार्य रहे। यानी कि इन्होंने बाद में पीएचडी भी लखनऊ विश्वविद्यालय से ही की थी और बाद में प्राचीन इतिहास विभाग के वे अध्यक्ष एवं आचार्य रहे थे। डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल ने मुख्य रूप से पुरातत्व का अपना विषय बनाया। जो डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल ने पुरातत्व का अपना विषय बनाया। इन्होंने प्रोत्साहिक, बौद्धिक और पौराणिक साहित्य के मार्ग का उद्घाटन किया। इन्होंने प्रोत्साहिक, बौद्धिक और पौराणिक साहित्य के मार्ग का उद्घाटन किया। इनके साहित्यिक योगदान को कभी भुलाया नहीं जा सकता। इन्होंने जो साहित्यिक योगदान दिया था उसको कभी भुलाया नहीं जा सकता। इनकी मृत्यु 27 जुलाई उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी को हुई थी। इनकी जो मृत्यु हुई थी वो 27 जुलाई उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी को हुई थी। और इनकी कुछ प्रमुख रचनाएं हैं वो इस प्रकार से लिख देनी है, ब्लैक पेन से हेडिंग डालनी है प्रमुख रचनाएं, और उसका आगे लिखना है वासुदेव शरण अग्रवाल की प्रमुख रचनाएं निम्नलिखित हैं। पृथ्वीपुत्र, कौमा भारत की एकता और कल्पवृक्ष, मातृभूमि, कला और संस्कृति आदि। जो इनकी प्रमुख रचनाएं हैं पृथ्वीपुत्र, भारत की एकता, कल्पवृक्ष, मातृभूमि, कला और संस्कृति आदि। और इनकी कुछ भाषा और शैली को भी दो तीन लाइन में लिख देना है। वासुदेव शरण अग्रवाल की भाषा शुद्ध खड़ी बोली। जो इनकी भाषा थी वो शुद्ध खड़ी बोली थी। इनके निबंध में हमें विचारात्मक, व्याख्यात्मक, भावात्मक और सूक्ति तथा शैलियों के दर्शन होते हैं। यानी कि जो इनके निबंध में विचारात्मक, व्याख्यात्मक, भावात्मक तथा सूक्त शैलियों के दर्शन होते हैं। तो इस प्रकार दोस्तों वासुदेव शरण अग्रवाल का जीवन परिचय कंप्लीट होता है। तो यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को भी दबा देना ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। जय हिंद, वंदे मातरम।